प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है। एक और हम इवेंट लेके आ चुके हैं जिसमें हम आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि अब के बाद आपके जो दिन बचे हैं डी ग्रुप के लिए, मात्र आपके कितने दिन बचे हैं भाई? तीस दिन बचे हैं। अगर तीस दिनों के बारे में बात की जाए तो हमें किस प्रकार से हमारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट तो करने की बात दूर गई, पहले तो ये देखेंगे कि सर हमें सिलेबस कवर कैसे करना है, हम टाइम को मैनेजमेंट कैसे करें। 90% स्टूडेंट के साथ यही प्रॉब्लम रहती है कि वो टाइम को मैनेजमेंट करके नहीं चलते हैं। पहली बात तो मेरी ध्यान से ये सुनिएगा, अगर रोज का आप हर सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करोगे, देखिए इसमें चार आपके पोर्शन होते हैं। देखिएगा, अगर पोर्शन के बारे में पहले बात कर रहे थे कि पोर्शन कौन कौन सा होते हैं, चार पार्टों में डिवाइड है, यानी सिलेबस को चार पार्टों में डिवाइड कर रखा है। अगर डेली का आप हर एक टॉपिक को कवर करने की कोशिश करोगे, मान लेते कि आपने कोई साइंस का कोई टॉपिक उठा लिया है, उसी दिन आपने उठा लिया है मैथमेटिक्स का कोई टॉपिक, उसी दिन आपने उठा लिया है रीजनिंग का टॉपिक, और उसी दिन आपने उठा लिया है करंट का और जीए का कोई टॉपिक। तो कहने का मतलब ये आप रूल दो ही दिन आप कर सकते हो, तीसरे दिन बोर हो जाओगे, कॉपी को साइड में रखोगे, एक और नया चीज बनाओगे, नए तरीके से फिर से लेके आओगे, और फिर से आपको क्या लगेगा, हमारा शेड्यूल बना ही नहीं। तो जिस प्रकार मैं बताता चलूं, अगर उस प्रकार आप बनाते अपना तरीके से उसको पढ़ते चले गए, तो यानी ये मान के चलिएगा आपका सिलेक्शन 80 प्लस नंबर की गारंटी मैं देता हूं। अब करना क्या है, कैसे किया जाए सर, क्या शेड्यूल बना जाए, क्या टाइम टेबल बना जाए, तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। हमारे पास दिन में होते हैं 24 घंटे, ठीक है ना, एक दिन में 24 घंटे हैं। चलो मान लेते हैं कि 12 घंटे की आपको नींद आ गई है, 3 घंटे आपने वेस्ट कर दिए खाने में, इधर उधर जाने में, इस प्रकार से वेस्ट कर दिए, लेकिन हमारे पास अभी भी 9 घंटे बचे हुए हैं। अब 9 घंटे अगर डेली हम लेके चले, 30 से मल्टीप्लाई कर दो, हमारे पास बच गया है 270 घंटे। अगर 270 घंटे में हम देखते हैं कि हर सब्जेक्ट या हर पोर्शन के ऊपर किस प्रकार फोकस करेंगे। सबसे पहले बच्चे ध्यान दीजिएगा, अगर अभी तक भी किसी ने तैयारी करनी शुरू नहीं की है तो स्टार्ट कर देना भाई। और स्टार्ट कैसे करनी है, 7 दिन बेटा, 7 दिन मैं आपको बताता हूं, 7 दिन, 7 दिन का, 7 दिन में आपको फोकस कहां करना है। सबसे पहले पहले 7 दिन आपको फोकस कहां करना है, तो आपको सीधा फोकस आपका यहां होना चाहिए, करंट अफेयर के ऊपर, जीए के ऊपर होना चाहिए। सर जीए और करंट अफेयर कहां से पढ़े, कैसे पढ़े, तो बेटा आपको बता देते हैं, यूट्यूब पे तो बहुत मिल जाएगा, यूट्यूब पर रिवीजन होगा पिछले 5 दिन में, लेकिन अभी के लिए हमें क्या करना है, एक बुक लेके आनी है। अगर किसी बच्चे ने नहीं खरीदी है तो खरीद लीजिएगा। स्पीडी की एक बुक आती है, जिस स्पीडी के लिए करंट अफेयर भी लेनी है आपको, और साथ में आपको स्टैटिक जीके जिसको हम बोल देते हैं उसको भी ले लेना है, क्योंकि जीए में तकरीबन आपके वही क्वेश्चन रहते हैं भाई, किस राज्यपाल कौन है, राज्य का कौन सा राज्यपाल है, भाई अभी राष्ट्रपति कौन बना है दूसरे देशों, दूसरे देशों के बारे में बात, करेंसी के बारे में बात आ जाती है, ये छोटी छोटी बात, और जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में बात आ जाती है। तो ये सारी चीजें आपके जीए में है। अब बात कर लेते हैं current affair. Sir current affair कहां से पढ़ें, करंट अफेयर का कैसे पढ़ने का तरीका। मैंने सात दिन डिसाइड किए बस, इसके सात दिन का ही आपको लेके चलना है, रिवीजन मारना है, फिर रिपीट तो हम बाद में करवा देंगे आपका। अब करंट अफेयर के लिए भी आप स्पीडी लेके आओगे। जैसे अभी 2022 चल रहा है तो आप बोलोगे कि सर छह महीने की करंट अफेयर पढ़ लें, क्या बात बन जाएगी? कोई बोलेगा सर बारह महीने की पढ़ लें, बात बन जाएगी। कोई बोलेगा कि सर अठारह महीने की पढ़ लें, दो साल की पढ़ लें, बात बन जाएगी। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, छह महीने की जो करंट अफेयर बेटा आपको करनी है, पूरी डिटेल से एक एक पॉइंट लेके चलना है। अब बात आ जाती है छह महीने एक्स्ट्रा, यानी पिछले साल के अगस्त की बात कर लें, उसमें आपकी क्या रहेगी पिछले साल के अगस्त में, वहां पर आपको जो करंट अफेयर करनी है वो स्पोर्ट्स पे ज्यादा ध्यान देना है, नई नई नीतियों के ऊपर ज्यादा ध्यान देना है, नियुक्तियों के बारे में ज्यादा ध्यान देना है। यहां तक की बात आ गई। अब बचिए आगे के छह महीने, क्योंकि मैं आगे के एडवांस क्यों एक साल से ज्यादा क्यों बता रहा हूं, क्योंकि सब बोल रहे हैं कि एक साल तक की आएगी। लेकिन आपने एनटीपीसी के बारे में देखा, जब से नोटिफिकेशन आया था उसी की करंट अफेयर लेके आया, वो नोटिफिकेशन की डेट की करंट अफेयर लेके आया। और वो करंट अफेयर कैसे थे, स्पोर्ट्स के बारे में थी, ज्यादा नहीं थी उसमें, बुक्स के बारे में पूछा गया और उसके बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में। तो हमें क्या करना है, छह महीने और एक्स्ट्रा लेके चलना है। यहां पर सिंपल सिंपल आपको इंपॉर्टेंट बुक देखनी है, कौन कौन से स्पोर्ट्स हुए थे, न्यू न्यू इवेंट हुए थे, उनके बारे में बस देखना है। तीन पॉइंटों के बारे में देखना है, ठीक है, बुक्स के बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में और जितनी भी नई नई नियुक्तियां हुई हैं, तीन पॉइंट देखने हैं आगे के छह महीने। फिर बारह महीने में आपको पूरा छह महीने की आपको नॉर्मल पढ़नी है और छह महीने के तो घोट के पी जाना, क्योंकि करंट अफेयर बहुत ज्यादा मायने रखेगी। इस बीस क्वेश्चनों में से पंद्रह क्वेश्चन hundred and one percent current affair के रहने वाले हैं। बात सही है। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की और मैथमेटिक्स और साइंस के बारे में। साइंस के बारे में जैसे ही आप सात दिन कंप्लीट करोगे, आपको क्या है, इस करंट अफेयर के बारे में नॉलेज हो जाएगी। अच्छा, सात दिन में एक साथ साथ एक और चीज करते चलना, आपको साथ में एक प्रैक्टिस सेट लेके आना। आप सब बोलोगे सर ऑनलाइन का किसका प्रैक्टिस सेट लगाए, ऑफलाइन लगाओ या ऑनलाइन लगाओ, दोनों चीजें सेम है। टाइम देख के अगर ऑफलाइन भी आप टेस्ट सीरीज लगाते हो वो भी आपके लिए बेनिफिट है। अगर आप पहले ही हफ्ते एक एक टेस्ट सीरीज लगाना शुरू कर दो तो सात टेस्ट सीरीज हो जाएंगी, लेकिन जैसे ही एक हफ्ता कंप्लीट हो दूसरे हफ्ते में इंटर करते ही दो टेस्ट सीरीज होनी चाहिए, तीसरे हफ्ते में इंटर करते ही तीन टेस्ट सीरीज होनी चाहिए, लास्ट के हफ्ते में एक एक दिन में चार चार टेस्ट सीरीज होनी चाहिए। इस प्रकार आप चलते रहे ना, आपको सिलेक्शन में कोई नहीं रोक पाएगा। जितना प्रैक्टिस करोगे सिलेक्शन के उतना नजदीक जाओगे, ठीक है। ये जरूर रखना, टेस्ट सीरीज जरूर रखनी है, किसी भी पब्लिकेशन की आप लेके आ जाना, मुझसे उससे कोई मतलब नहीं है, मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, ठीक है, मर्जी आपकी जैसे भी लेके आओ। अब आते हैं साइंस के ऊपर। साइंस को बेटा अगले सात दिन आपको साइंस को देने हैं रिवीजन, और साथ साथ में उसको चीजों को ध्यान में रखते हुए सात दिन प्रॉपर देने हैं आपको। उसमें आपको ना मैथमेटिक्स पढ़ना है, ना जनरल करंट अफेयर पढ़नी है, ना आपको रीजनिंग पढ़नी है। केवल सात दिन के लिए साइंस के नाम छोड़ दो, क्योंकि 25 क्वेश्चन यानी 25 नंबर मायने रखते हैं साइंस के लिए।
तो 25 नंबर यहां से कवर कीजिएगा सात दिन में। कोई भी रैंडम आप डी ग्रुप की बुक लेके मार्केट में चले जाना, मुझे ग्रुप की डी ग्रुप की क्या चाहिए है, साइंस की बुक चाहिए। आप बोलोगे सर यूट्यूब पे पढ़ा रखा है, बहुत सारे टीचरों ने पढ़ा रखा है। नहीं, अभी नहीं, वो टाइम आया नहीं है अभी, ठीक है। फिर उसके सात दिन के बाद आप इन दोनों को रिवीजन में दीजिएगा, जो भी आपने नोट्स बनाए हैं या कुछ भी बनाया है। वैसे हमारे इस चैनल पे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा आपको। मैथमेटिक्स की आपकी पंद्रह घंटे की वीडियो है, इससे बाहर नहीं जाने वाला, इससे बाहर डी ग्रुप जाएगा नहीं, तो वहां से भी आप कर सकते हो, ठीक है। रीजनिंग के आपको साथ में प्रैक्टिस सेट भी तो कर रहे हो आप, रोज के साथ कर रहे हो, पहले हफ्ते सात करें, अगले दिन चौदह करें, अगले हफ्ते चौदह करें, उसमें भी आप तो मैथ और रीजनिंग आएगा ही आएगा। लेकिन जैसे ये दो पोर्शन कवर हो जाएंगे ना, टेस्ट सीरीज में देखना कितना इंप्रूवमेंट आपका आने लग जाएगा। जिस दिन टेस्ट सीरीज में आपके 90 प्लस नंबर आने लग जाएंगे, यानी अटेम्प्टेशन आपका 90 प्लस, अटेम्प्ट तो कर दोगे, टाइम तो बहुत बचता है, लेकिन गलतियां कम हो जाएं, 90 तक आप जिस दिन पहुंच गए ना, कोई भी नहीं रोक पाएगा आपका। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि 14 दिन तक की टेस्ट सीरीज, यानी 14 दिन में जो लगाओगे 21 टेस्ट सीरीज, वहां पर आप 70 प्लस आराम से पहुंच जाओगे, ठीक है। अब जैसे ही हमारा 70 प्लस हम पहुंच चुके हैं, उसके बाद हम पुश कहां करेंगे? सर हमने ये भी कवर कर लिया, ये भी करता कर लिया। अब बात आती है मैराथन की, महा जो बड़ी बड़ी क्लासें होती हैं पंद्रह पंद्रह घंटे की, बीस बीस घंटे की, उन पे क्या करना है, फोकस करना है। सबसे पहले साइंस के ऊपर फोकस करना है, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और करंट अफेयर के लास्ट के पांच दिन करंट अफेयर को देने हैं, प्रॉपर दे दो, प्रॉपर पांच दिन फिर से करंट अफेयर को दे दो यहां पर। और करंट अफेयर ही आपको टॉपिक भी बताएगा किस टॉपिक पे क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है, साइंस कौन से टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट है। तो ये तो था तीस दिन की आपको जो जो चीजें आपको पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है। अगर इसी तरीके से आप चलते रहे, फिर हम नेक्स्ट आपको इवेंट में मिलते हैं जहां पर हम टॉपिक भी बताएंगे कि साइंस से यही टॉपिक पढ़ो, अब इससे बाहर मत जाओ। लेकिन अब के लिए जो बताया मैंने उसी पर कायम रहना बच्चे, और मिलते हैं ऐसे ही इवेंट के साथ नेक्स्ट इवेंट पर। ध्यान रखना, जय हिंद।